नमस्कार दोस्तों, 2 दिसंबर 2021 के Daily Current Affairs डिस्कशन में आपका स्वागत है। देखते हैं कौन-कौन सी न्यूज़ है आपको सामने नजर आ रही है। एक तो Namda craft के ऊपर न्यूज़ है, दूसरा गिफ्ट सिटी जो कि गुजरात में है, गांधीनगर से थोड़ी ही दूर है, इसके बारे में न्यूज़ है। फिर ये आईवीएफ, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, ये जो सरोगेसी होती है इसको रेगुलेट करने के लिए लोकसभा ने assisted reproductive technology regulation bill pass किया है। लोकसभा से पास हुआ है, राज्यसभा में गया है, बट अभी इसको बहुत सारे पॉइंट्स पर क्रिटिसाइज किया जा रहा है, तो इस न्यूज को देखेंगे। जीएसटी कलेक्शंस क्या रहे हैं नवंबर में, इसकी बात करेंगे। और ये जो यूरोपियन कमीशन है ये 300 बिलियन डॉलर का इंफ्रास्ट्रक्चर फंड लेके आ रहा है और जिसके थ्रू ऐसा बोला जा रहा है कि ये चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को काउंटर कर रहा है। तो ये सारी की सारी न्यूज आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। पहली न्यूज पे आते हैं, Lok Sabha passes bill to regulate in vitro fertilization clinics. Bill का नाम क्या है? Assisted reproductive technology regulation bill. मैं आपको बता दूं कि अभी ये राज्यसभा से पास नहीं हुआ है, राज्यसभा से पास होना पड़ेगा, प्रेसिडेंट के सिग्नेचर लगेंगे, तब ये नियम कानून बनेगा। हो सकता है कि राज्यसभा में किसी स्टैंडिंग कमेटी को रेफर कर दिया जाए, इसकी भी पॉसिबिलिटी है, क्योंकि बहुत सारे अपोजिशन के लोग ये डिमांड कर रहे हैं कि इस बिल को स्टैंडिंग कमेटी को आप रिकमेंड करिए। ये बिल क्या बोलता है कि एक नेशनल रजिस्ट्री बनाई जाएगी, साथ में एक रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी बनाई जाएगी, वो रेगुलेट भी करेगी किसको, जितने भी सरोगेसी से रिलेटेड या फिर असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी से रिलेटेड क्लिनिक्स और मेडिकल प्रोफेशनल्स इंडिया में काम कर रहे हैं। देखिए, असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी, मैं आपको बता दूं कि ये बहुत बड़ा टर्म है। इसके अंदर सरोगेसी भी आ जाती है, इसके अंदर वो इनफर्टाइल लोग, जैसे फॉर एग्जांपल एक हस्बैंड वाइफ है, अब उनका बेबी नहीं हो रहा है, तो वो किसी हॉस्पिटल में गए, क्लिनिक में गए अपनी बेबी को कराने के लिए, तो इसके लिए आईवीएफ क्लिनिक्स खुले हुए हैं। जैसे कि एक गुड न्यूज करके एक मूवी आई थी अक्षय कुमार और करीना कपूर की, उसमें दिलजीत दोसांझ भी था। तो उसमें जो क्लिनिक दिखाया गया वो बेसिकली असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी के थ्रू लोगों का बच्चा करवा रहा था। तो इस प्रकार के क्लिनिक्स इंडिया के अंदर कैसे काम करते हैं, उनको रेगुलेट करने के लिए ही ये assisted reproductive technology regulation bill लेके आया गया। तो हेल्थ मिनिस्टर मनसुख मंडाविया साहब ने इस बिल को मूव किया, ओके, और इसने ये बोला कि भाई पहले जो इस चीज के ऊपर स्टैंडिंग कमेटी बनाई गई थी उसके बहुत सारे सजेशंस को यहाँ पे इम्बाइब किया गया है। अभी के लिए अपोजिशन बोल रहा है कि फिर से इसको स्टैंडिंग कमेटी के पास भेजो, इस बिल में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी इनफर्टिलिटी को ट्रीट करता है। तो एक वुमेन को एग्स को लेके उसको मैन के स्पर्म से मिला के उनको फर्टिलाइज करके फिर से वुमेन की बॉडी में डाल के बच्चा पैदा करना, एक हेल्दी बच्चा, इसी को टेक्नोलॉजी बोला जाता है। आज की डेट में इंडिया में बहुत सारे असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी के बैंक्स हैं, लेकिन उनको बहुत हद तक मिसयूज किया जाता है, अनएथिकल और करप्ट प्रैक्टिसेस चल रही हैं, उनको रेगुलेट करने के लिए बिल यहाँ पे लाया गया। तो क्या मिनिमम स्टैंडर्ड्स इन क्लिनिक्स को फॉलो कर रहे होंगे, क्या इनका कोड ऑफ कंडक्ट रहेगा, ये सब बातें यहाँ पे बताई गई। 80% असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी के क्लिनिक्स इंडिया में रजिस्टर्ड ही नहीं है।
ऐसा बताया जाता है कि एम्ब्रियोज की ट्रैफिकिंग होती है, सेल होती है। सरोगेसी का आपका नाम सुना होगा कि एक इनफर्टाइल कपल के बच्चे को कैरी कर रही होती है एक तीसरी औरत। अभी रिसेंटली शायद ये कृति सेनन की कोई मूवी भी आई थी इसको लेके, आपको याद हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में नाम बता दो। तो ये बिल यहाँ पे आ गया है। अब इस बिल के अगेंस्ट में अपोजिशन क्या बोला जा रहा है, तो कांग्रेस के कार्ति चिदम्बरम बोल रहे हैं कि बिल विक्टोरियन है, ये हिंदू नहीं है। मतलब कि हिंदू वैल्यूज को फॉलो नहीं करता है, इंग्लिश वैल्यूज को फॉलो करता है। हिंदू वैल्यूज बहुत इंक्लूसिव है। तो चिदम्बरम साहब का ये बोलना है कि भाई इस बिल के अंदर lesbian couple, gay couple, bisexual और ट्रांसजेंडर मतलब एलजीबीटी जो लोग हैं वो यहाँ पे बच्चे पैदा नहीं कर सकते। अब देखिए एलजीबीटी कम्युनिटी में मान लीजिए कोई गे कपल है या लेस्बियन कपल है, तो अब नेचुरली एक गे कपल और लेस्बियन कपल तो बच्चा पैदा कर नहीं सकता, लेकिन असिस्टिव रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी के थ्रू वो पेरेंट्स जरूर बन सकते हैं। तो एक दो मेल मिलके एक बच्चे को पाल सकते हैं, दो फीमेल्स मिलके एक बच्चे को पाल सकते हैं। टेक्निकल सेंस में वो एक कपल है, ठीक है ना। लेकिन इस बिल के अंदर उनको कपल नहीं माना जाएगा, तो वो ऑफिशियली यहाँ पे एआरटी टेक्नोलॉजी की मदद से पेरेंट्स नहीं बन सकते। तो इसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं चिदम्बरम साहब, ठीक है। फिर तृणमूल कांग्रेस की ही एक डॉक्टर है, डॉक्टर काकुली घोष दस्तीदार, वो इस फील्ड में स्पेशलिस्ट है। उनका यह बोलना है कि भैया इस बिल के प्रोविजंस को मॉनिटर करने के लिए स्पेशलिस्ट एक्सपर्ट्स को यहाँ पे अपॉइंट करिए, ठीक है ना। एआरटी बैंक्स की यहाँ पे बात हो रही है, मतलब असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी के बैंक्स, बैंक्स मतलब जहां पे एम्ब्रियोज और स्पर्म वगैरह को स्टोर करके रखा जाता है, तो उसके प्रॉपर रेगुलेशन की यहाँ पे बात हो रही है। और उसके लिए राज्य की सरकारों के रोल को बढ़ाओ, केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार में ऐसा बताया जा रहा है केंद्र की सरकार को ज्यादा ताकत दी है इस पर्टिकुलर बिल ने, राज्य की सरकारों को कम दी है। फिर ये भी बोल रही है कि भाई एलजी कम्युनिटी, एलजीबीटी कम्युनिटी के लोगों को भी पेरेंट्स बनने का हक है। तो कुछ यहाँ पे मैंने आपको पॉइंट्स बताए हैं जिसके बेसिस पे इस बिल को क्रिटिसाइज किया जा रहा है। टेंशन मत लीजिए, एआरटी बिल अभी आया है, इसके ऊपर बहुत से एडिटोरियल्स डेली के बेसिस पे करंट अफेयर्स में बातचीत होगी। अगर जरूरत लगी तो मैं एक कंसोलिडेटेड होलिस्टिक वीडियो मैं या विनीत सर लेके आएंगे आपके लिए एआरटी टेक्नोलॉजी से related. GS paper two, government policies and interventions और पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स में न्यूज आपको काम आएगी। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए, that is specifically very helpful. Join button दबा के आप हेल्प कर सकते हैं, please click the join button if possible for you to click it. Instagram पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। नेक्स्ट है GST collection surge in November. देखिए नवंबर में जो पैसे का कलेक्शन हुआ है उसका फिगर अब आ गया है। तो 1 नवंबर से लेकर 30 नवंबर तक one lakh thirty one thousand five hundred and twenty six crore rupees का कलेक्शन हुआ है और ये हमको 1 दिसंबर को पता चल गया। लेकिन मैं आपको बता दूं नवंबर में जो कलेक्शन हुआ है ना वो अक्टूबर की इकोनॉमिक एक्टिविटी का है। तो हमारे यहाँ पे जो कलेक्शंस होते हैं वो एक महीने पहले की इकोनॉमिक एक्टिविटी के होते हैं। तो अक्टूबर में जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटी हुई उसके जीएसटी रिटर्न्स फ़ाइल होंगे नवंबर में और उसका डाटा हमको एक दिसंबर को मिल जाएगा। तो एक दिसंबर को डाटा मिला और दो दिसंबर को न्यूज़ निकल के आ रही है कि भाई नवंबर 2021 में कलेक्शन है one lakh thirty one thousand five twenty six crore. But याद रखिए ये एक्टिविटी है अक्टूबर की इकोनॉमिक एक्टिविटी, ठीक है। अब अगर कलेक्शंस की बात की जाए तो जब से जीएसटी रिजीम को इंप्लीमेंट किया गया है one lakh thirty one thousand five hundred and twenty six crore से ज़्यादा पैसा केवल एक महीने में कलेक्ट हुआ था और वो हुआ था अप्रैल 2021 में। अप्रैल 2021 में या किसी भी फाइनेंशियल ईयर के पहले महीने में पैसा ज़्यादा कलेक्ट होगा ही ना। अब 2021-22 जो फाइनेंशियल ईयर है वो कब शुरू होगा? 1 अप्रैल 2021 को। और आखिरी महीना क्या होता है किसी फाइनेंशियल ईयर का? मार्च। तो 2020-21 का आखिरी महीना क्या था? मार्च 2021। अब जब भी लास्ट मंथ होता है किसी फाइनेंशियल ईयर का, तो उस लास्ट मंथ में सरकारी एक्टिविटी, प्राइवेट एक्टिविटी, बहुत सारी एक्टिविटीज बढ़ जाती हैं। एकदम से बहुत सारे टारगेट्स फुलफिल करने होते हैं। कभी किसी फाइनेंस रिलेटेड सरकारी डिपार्टमेंट में काम करोगे तो आपको पता चलेगा कि मार्च में मरई होती है, बहुत बुरा काम करवाया जाता है। तो मार्च के महीने पे जो फाइनेंशियल एक्टिविटी होती है उसका कलेक्शन कब होगा, उसका जीएसटी रिटर्न कब फ़ाइल होगा? अप्रैल 2021 में। तो अप्रैल 2021 में तो कलेक्शन ज़्यादा नज़र आएँगे ही आएँगे। फिर क्वार्टरली रिटर्न्स में भी कलेक्शन ज़्यादा नज़र आते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अप्रैल, मई, जून, ये पहला क्वार्टर हो गया। जुलाई, अगस्त, सितंबर, ये दूसरा क्वार्टर हो गया। तो अप्रैल, मई, जून के बाद जुलाई में कलेक्शन ज़्यादा नज़र आते हैं। क्यों? क्योंकि जून में क्वार्टर खत्म हुआ है तो जून में बहुत ज़्यादा एक्टिविटी हुई होगी जिसके कलेक्शन जुलाई में हुए होंगे। सिमिलरली जुलाई, अगस्त, सितंबर वाला जो सेकंड क्वार्टर होता है फाइनेंशियल ईयर का, तो सितंबर में सेकंड क्वार्टर खत्म हुआ तो अक्टूबर में कलेक्शंस बहुत ज़्यादा नज़र आएँगे। इसलिए आप देखोगे अक्टूबर 2021 में भी कलेक्शंस अच्छे खासे थे, ठीक है। तो अक्टूबर 2021 से भी ज़्यादा कलेक्शंस आए हैं नवंबर 2021 में, और ये बात अब आपको कंफ्यूज नहीं होना चाहिए कि जो कलेक्शंस होते हैं वो पिछले महीने के होते हैं, ठीक है भाई। तो इस एक लाख इकतीस हज़ार पाँच सौ छब्बीस करोड़ में सेंट्रल जीएसटी था twenty three thousand nine seventy eight crore, state GST था thirty one thousand one twenty seven crore, integrated GST था sixty six thousand eight hundred fifty crore, cess था nine thousand six hundred six crore. हालाँकि ये इंफॉर्मेशन उतनी ज्यादा यूजफुल नहीं है, ठीक है भाई। तो ये जो हाई जीएसटी रेवेन्यूज निकल के आ रहे हैं उसके लिए बहुत सारे पॉलिसी और एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स रिस्पॉन्सिबल हैं। कॉम्प्लियंस बढ़ गया है, ज्यादा जीएसटी फाइलिंग हो रही है, टैक्स इन्फोर्समेंट एजेंसीज बहुत अच्छे तरीके से अपने काम कर रही हैं, फेक इनवॉइसेस के मैकेनिज्म को हम लोग काउंटर कर पा रहे हैं, सस्पिशियस टैक्स पेयर्स के ऊपर इन्वेस्टिगेशन चल रही है, बतेरी तरीके की बातें यहाँ पे बताई गई हैं।
नेक्स्ट न्यूज पे चलते हैं। ये वाली news GS paper two Indian economy के रिस्पेक्ट से इंपॉर्टेंट थी। 1160 elephants killed due to reasons other than natural causes. तो भैया पिछले 10 सालों में up to thirty first of December 2020 India के अंदर एक हजार एक सौ साठ, one thousand one hundred sixty elephants की डेथ हुई है। Other than natural causes. Other than natural causes मतलब कोई एलिफेंट बीमारी से मर गया, वो बूढ़ा हो गया तो मर गया, तो ये नेचुरल कॉज की वजह से डेथ हो गई। लेकिन इसके अलावा डेथ हुई है तो उसको आप बोलोगे death due to other than natural cause. जैसे फॉर एग्जाम्पल इलेक्ट्रोक्यूशन, करंट लगने की वजह से 741 एलिफेंट्स की डेथ हुई, ट्रेन से लड़ने की वजह से 186 एलिफेंट्स की डेथ हुई, शिकार की वजह से 169 एलिफेंट्स की डेथ हुई, पॉइजनिंग की वजह से 64 एलिफेंट्स की डेथ हुई। ये कहां से पता चला है? तो ministry of environment forest and climate change में एक आरटीआई भेजी गई थी, उस आरटीआई के बेसिस पे ये इंफॉर्मेशन निकल के आई। जी हाँ, पॉइजनिंग, लोगों के फील्ड्स में जब फसल खड़ी होती है तो एलिफेंट्स कभी-कभी आके वो फसल खराब कर देते हैं, तो वहां पे लोग क्या करते हैं, फ्रूट्स रख देते हैं पॉइजन करके, उस फ्रूट को खा के वो एलिफेंट मर जाता है। ये लोग पॉइजनिंग इसलिए करते हैं ताकि उनका जो खेत है उसको एलिफेंट बर्बाद ना कर दे। कर्नाटका और उड़ीसा में इलेक्ट्रोक्यूशन की वजह से 133 एलिफेंट, कर्नाटका में भी 133, उड़ीसा में भी 133 एलिफेंट की डेथ हुई। आसाम में 129 एलिफेंट्स की डेथ हुई इलेक्ट्रोक्यूशन की वजह से। ठीक है, ट्रेन हिट्स की वजह से बात की जाए तो आसाम में 62 डेथ्स, वेस्ट बंगाल में 57 डेथ्स। पोचर्स ने मतलब शिकारियों ने पिछले 10 सालों में 169 एलिफेंट को मार दिया, जिसमें से उड़ीसा में 49 थे, केरला में 23 थे। ओके, पॉइजन कैटेगरी में देखा जाए तो आसाम में 32 एलिफेंट्स को पॉइजन किया गया, उड़ीसा में 15 एलिफेंट्स को। 2017 के डाटा के हिसाब से देखें तो इंडिया में 29,964 वाइल्ड एलिफेंट्स हैं। साउदर्न रीजन में एलिफेंट्स पाए जाते हैं तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका, अंडमान निकोबार, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र में। और यहाँ पे टोटल कितने एलिफेंट्स पाए जाते हैं? चौदह हजार छह सौ बारह, fourteen thousand six hundred and twelve, one four six one two. तो रीजन वाइज देखा जाए तो साउथ इंडिया में सबसे ज्यादा एलिफेंट्स हैं। सेकंड नंबर पे आता है नॉर्थ ईस्ट रीजन, जिसमें Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Tripura, Nagaland, north region of West Bengal, Manipur, Mizoram में 10,139 एलिफेंट्स पाए जाते हैं। स्टेट वाइज देखें तो कर्नाटका में सबसे ज्यादा 6,049 एलिफेंट्स, आसाम में 5,719 एलिफेंट्स, केरला में 5,706 एलिफेंट्स, तमिलनाडु में 2761 एलिफेंट्स। तो ये इंफॉर्मेशन एक आरटीआई में निकल के आई है। गवर्नमेंटल इनिशिएटिव्स देखे जाएं तो भाई प्रोजेक्ट स्कीम चलाई गई थी, सॉरी प्रोजेक्ट एलिफेंट स्कीम चलाई गई थी एलिफेंट्स को बचाने के लिए। मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ ये प्रोजेक्ट एलिफेंट स्कीम कौन से साल में चलाई गई थी, और ये centrally sponsored scheme project elephant के अंदर फाइनेंशियल मतलब पैसे का और साथ साथ टेक्निकल असिस्टेंस भी दिया जाता है केंद्र की सरकार के द्वारा उन राज्यों को जहां पे एलिफेंट्स कंसीडरेबल क्वांटिटी में मिलते हैं। ओके, इन एलिफेंट्स का हैबिटेट बनाया जा सके, इनके कॉरिडोर्स बनाए जा सके।
ठीक है, man element man elephant conflict को रोका जा सके, जो कैप्टिव एलिफेंट है, जो कि ह्यूमन कैप्टिविटी में है, उनके वेलफेयर के लिए काम किया जा सके। पिछले 10 सालों में 22 स्टेट्स को 212.5 करोड़ भेजे गए हैं केंद्र की सरकार के द्वारा। ठीक है, क्रिटिकल एलिफेंट हैबिटेट्स बनाए जाते हैं एज एलिफेंट रिजर्व्स। 14 मेजर एलिफेंट स्टेट्स में 30 एलिफेंट रिजर्व्स बनाए गए हैं। मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट को रोकने की कोशिश की जाती है तो कभी-कभी ये देखा जाता है कि एक एलिफेंट आते हैं, किसी की फसल तबाह कर दी, किसी की जमीन तबाह कर दी, तो वहां पे लोग गुस्से में एलिफेंट को मार ना दें, इसलिए जिनकी भी जमीन तबाह हो रही है उनको कंपनसेशन वगैरह प्रोवाइड करना, ये सब करता है इस प्रोजेक्ट एलिफेंट के अंदर। और मैं आपको बता दूं, ministry of environment forest and climate change के अंदर एक परमानेंट कोऑर्डिनेशन कमेटी भी बनाई गई है, जो कि MOEFCC यानी ministry of environment forest और क्लाइमेट चेंज और मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज के बीच में कोऑर्डिनेशन करेगी, ताकि एलिफेंट से रिलेटेड डेथ्स को रोका जा सके, खासकर उन डेथ्स को जो कि ट्रेन से लड़ने की वजह से होती है। जीएस पेपर थ्री बायोडाइवर्सिटी में न्यूज काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है, कश्मीर का ये जो ट्रेडिशनल नामदा आर्ट है, Namda craft, इसको रिवाइव करने की कोशिश की जा रही है। देखिए, कश्मीर के आर्टिसंस और वीवर्स बहुत लंबे समय से Namda craft को चला रहे हैं, लेकिन अब ये Namda craft थोड़ी नीचे की तरफ जा रही है, गिर रही है। तो राजीव चंद्रशेखर साहब, जो कि इंडियन मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट है स्किल डेवलपमेंट और एंटरप्रेन्योरशिप के, इन्होंने यहाँ पे क्या किया है कि भाई दो पायलट प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए हैं जिससे Namda craft को इंप्रूव किया जा सके। देखा जाए तो Namda craft 30 Namda clusters 6 districts of Kashmir, जिसमें श्रीनगर, बारामुल्ला, गांदरबल, बांदीपुरा, बदगाम और अनंतनाग आता है, यहाँ पे 2250 लोगों को मदद दी जाएगी, उनके Namda क्राफ्ट्स को इंप्रूव करने की कोशिश की जाएगी, जिससे ओवरऑल ये जो स्किल है, ये स्किल खत्म ना हो जाए। नामदा एक्चुअली में एक रग होता है, ये भेड़ के वूल से बना हुआ होता है और फेल्टिंग टेक्निक के थ्रू इसको बनाया जाता है। ये नॉर्मल वीविंग प्रोसेस के थ्रू नहीं बनता है। टेक्निक क्या होती है यहाँ पे, तो क्या होता है कि एक ग्रास की लेयर लेते हैं या फिर एक जूट की लेयर लेते हैं, उस जूट की लेयर के ऊपर आप वूल फैला देते हो, उसके बाद उसको आप एक रोप की तरह रोल कर देते हो, तो इसको इसके अलोंग रोल कर दिया जाएगा, तो इतना बड़ा सा रोल बन जाएगा। फिर इस रोल को चारों तरफ से कंप्रेस किया जाएगा, हाथों से, पैरों से, घंटों तक कंप्रेस किया जाएगा। इतना कंप्रेस किया जाएगा जो वूल है वो इस ग्रास या जूट मैट के ऊपर बिल्कुल कस के बैठ जाएगा। फिर उसके ऊपर हल्की सी डिजाइन बना दी जाएगी और आपकी नामदा मैट या रग तैयार हो जाएगा। रग्स पता है ना, आपने देखा होगा कि अक्सर कर हमारे घरों में जब भी हम बाथरूम में एंट्री मार रहे होते हैं या घर के अंदर एंट्री मार रहे होते हैं, तो एंट्री पे आप छोटा सा नीचे से कपड़ा सा रखा होता है पैर पोंछने के लिए, उसको बेसिकली आप रग बोलते हो, ठीक है ना। तो ये Namda craft वही रग बनाता है। तो ये जो नामदा इनिशिएटिव है कश्मीर के अंदर, ये प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 3.1 के अंदर, और जो सेकंड वाला वर्जन आया था प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का, उसके अंदर 10,900 आर्टिसंस और वीवर्स को ट्रेन करने की बात करता है under the recognition of prior learning component.
ठीक है भाई, तो इस नामदा प्रोजेक्ट को 25 बैचेस में केयर किया जाएगा। 25 बैचेस में बहुत सारे लोग होंगे, ऑब्वियसली बात है उन बैचेस में तीन अलग-अलग साइकिल्स ऑफ ट्रेनिंग होगी। हर साइकिल ऑफ ट्रेनिंग लगभग साढ़े तीन महीने चलेगी, तो एक बैच की ट्रेनिंग आप कह सकते हो 14 से 16 महीने में कंप्लीट हो जाएगी। पहले प्रोजेक्ट शुरू होगा आपका कश्मीर में और अगले ही महीने इसको नागालैंड में भी लॉन्च किया जाएगा 4000 आर्टिसंस और वीवर्स को ट्रेनिंग देने के लिए। GS paper two government policies और इंटरवेंशंस में न्यूज आपको काम आएगी। फिर यूरोपियन कमीशन ने यहाँ पे एक प्लान सामने रखा है जिसको बोला जा रहा है ग्लोबल गेटवे प्लान। इस ग्लोबल गेटवे प्लान के थ्रू यूरोपियन कमीशन पूरी दुनिया में पब्लिक और प्राइवेट इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट के थ्रू 300 बिलियन डॉलर जुटाने की कोशिश करेगा और इस 300 बिलियन डॉलर के थ्रू यूरोपियन यूनियन यहाँ पे कोशिश करेगा कि दुनिया भर में इंफ्रास्ट्रक्चर को सस्टेनेबल तरीके से डेवलप किया जा सके। इसको बोला गया है ग्लोबल गेटवे प्लान। इसमें यूरोपियन यूनियन का नाम नहीं लिया गया और एक्चुअली में इस प्लान को चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के राइवल की तरह देखा जा रहा है। चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की बात की जाए तो उसके जी जिनपिंग ने 2013 में लॉन्च किया था। 2020 तक चाइना 139.8 बिलियन डॉलर इन्वेस्ट कर चुका है बेल्ट एंड रोड में। पिछले साल ही लगभग 22.5 बिलियन डॉलर इन्वेस्ट किए थे किसने? चाइना ने बेल्ट एंड रोड में। ठीक है, बेल्ट एंड रोड के थ्रू चाइना क्या करने की कोशिश कर रहा है? चाइना को एशिया, यूरोप और अफ्रीका से ट्रेड और डेवलपमेंट के लिए कनेक्टेड करने की कोशिश कर रहा है। ओके, आप देखो तो वेस्टर्न कंट्रीज का यह बोलना है कि चाइना के लिए belt and road initiative poorer countries को इन्फ्लुएंस करने का तरीका है। तो ये जो बीजिंग है वो छोटी मोटी कंट्रीज को लोन देके उनको डेप्ट ट्रैप में फंसा लेता है, फिर उनके एसेट्स के ऊपर कब्जा कर लेता है, उनकी सोवरेनिटी को वायलेट करता है। इस प्रकार के इल्जाम लगाए जाते हैं चाइना के ऊपर। चाइना की स्ट्रैटेजी में जो पुअरर कंट्रीज है वो ना फंस जाएँ, इसलिए यहाँ पे यूरोपियन कमीशन के अंदर ये ग्लोबल गेटवे प्लान लाया गया, जिसके थ्रू 300 बिलियन यूरो इकट्ठे किए जाएँगे, लगभग 340 बिलियन डॉलर इकट्ठे किए जाएँगे। लेकिन ये पैसा सीधे-सीधे यूरोपियन यूनियन के कंट्रीज की तरफ से नहीं आ रहा है, इस पैसे को ओवरऑल इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस और प्राइवेट सेक्टर से इकट्ठा किया जाएगा। हो सकता है कुछ हद तक कंट्रीज भी पैसा दें, लेकिन वो देंगे तो कॉमर्शियल बेसिस पे देंगे। Let's see आगे कैसे स्कीम काम करती है। GS paper two international relations में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है भाई, ये जो गुजरात की आपकी गिफ्ट सिटी है, ये इंडिया की पहली green field integrated smart city की तरह उभर रही है। ग्रीन फील्ड मतलब कि बिल्कुल ही नए सिरे से इसको बनाना शुरू किया गया है। ब्राउन फील्ड मतलब कोई चीज बन रही है उसमें इंप्रूवमेंट की बात की जाती है। तो बिल्कुल ही नए तरीके से जो गुजरात की कैपिटल गांधीनगर से सात किलोमीटर दूर साबरमती नदी के किनारे ग्रीन फील्ड बनाई गई है आठ सौ छियासी एकड़ में, वो आठ सौ छियासी एकड़ जो कि बिल्कुल बंजर खाली जमीन पड़ी थी, उसके ऊपर इतनी बड़ी गिफ्ट सिटी बना देना, ये मोदी जी का एक ड्रीम प्रोजेक्ट है और ये ड्रीम प्रोजेक्ट भयंकर तरीके से चल रहा है।
200 एंटिटीज यहाँ पे अपने ऑफिस बना चुकी है। 12,000 लोग ऑलरेडी इस गिफ्ट सिटी के अंदर से काम कर रहे हैं। इंडिया का पहला और ओनली इंटरनेशनल फाइनेंशियल सेंटर है जहाँ पे bank, stock exchange, financial service firms सब होंगे। इस आठ सौ छियासी हेक्टेयर्स में बासठ मिलियन स्क्वायर फीट का बिल्ट अप एरिया है, 67% कॉमर्शियल है, 22% रेजिडेंशियल है, 11% सोशल स्पेस है। ठीक है, इस पर्टिकुलर एरिया को बहुत सारे multi service special economic zones में तोड़ दिया गया है जो कि 261 एकड़ में फैले हुए हैं और डोमेस्टिक टैरिफ एरिया 625 एकड़ में फैला हुआ है। स्पेशल इकोनॉमिक जोन एक्चुअली में इंपॉर्टेंट इसलिए होते हैं, स्पेशल इकोनॉमिक जोन के अंदर अगर आप कुछ भी इंपोर्ट करोगे ना, उसके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी नहीं देनी पड़ती है। तो एक्सपोर्ट मतलब सॉरी इंपोर्ट पर्सपेक्टिव से स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स काफी यूजफुल हो जाते हैं। तो गिफ्ट सिटी के अंदर बहुत सारे टैक्स एग्जेम्पशंस दिए गए। इसके लिए बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज दोनों ही अपने ऑफिसेज यहाँ पे सेटअप कर चुके हैं इंटरनेशनल स्टॉक एक्सचेंजेस के बिजनेसेस को चलाने के लिए। 17 बैंक्स में 12 डोमेस्टिक बैंक्स और 5 इंटरनेशनल बैंक्स अपने लाइसेंसेस इशू कर चुके हैं गिफ्ट के अंदर ऑपरेट करने के लिए। 100 plus broking services, depository clearing operation शुरू हो चुके हैं इस गिफ्ट सिटी के अंदर। 19 कंपनीज ने नॉन लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस शुरू कर दिया है गिफ्ट सिटी के अंदर से। फिर बहुत सारे और रिलीफ मेजर्स भी यहाँ पे दिए गए गिफ्ट सिटी के अंदर, जैसे tax holiday for capital gains for aircraft leasing companies, tax exemption for aircraft lease rental space to foreign lessors, tax incentives for relocating foreign funds in IFSC, Singapore arbitration centre की एक ब्रांच भी यहाँ पे खुल चुकी है। तो कुल मिला के जो इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज सेंटर खोला गया है गुजरात के अंदर, इसको इतना सपोर्ट दिया गया सरकार की तरफ से कि एक वायबल फाइनेंशियल एंटिटी की तरह उभर के हमारे सामने आ रहा है। जीएस पेपर 2 गवर्नमेंट पॉलिसीज के रिस्पेक्ट में न्यूज आपको काम आएगी। फिर अगली न्यूज है, केरला के एक टेम्पल में सीविली नाम का पॉपुलर रिचुअल होता है जहाँ पे एलिफेंट्स को सजा के कुछ एक्टिविटीज की जाती है। ये एक ट्रेडिशनल सीविली रिचुअल है जो कि केरला, सेंट्रल केरला में श्री पूर्णथ्रयसेया टेम्पल में टेम्पल सीजन की शुरुआत सा करता है। तो एक पॉपुलर डेली रिचुअल है, एक टेम्पल प्रोसेशन ऑफ डीटी को एलिफेंट के ऊपर बैठा के ले जाया जाता है। कलरफुल प्रोसेशन एलिफेंट्स का, एलिफेंट्स गोल्ड कलर की कैपेरिसन प्लेट पहने होते हैं जिसको हम नीति पतम बोलते हैं। बहुत सारे बेल्स और नेकलेसेस पहने होते हैं। इसमें से एक एलिफेंट एक छोटी सी भगवान की मूर्ति, उत्सव मूर्ति को अपने ऊपर रखता है। ये उत्सव मूर्ति बेसिकली जो प्रिसाइडिंग डीटी है इस टेम्पल की मूलावर, उनकी ही एक छोटी सी प्रतिमा है। उनके पीछे टेम्पल प्रीस्ट रहता है, बहुत सारे एलिफेंट्स लाइन में चल रहे होते हैं, साथ साथ ड्रम्स वगैरह, विंड इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह बज रहे होते हैं। तो म्यूजिक के साथ ओवरऑल भगवान का यहाँ पे स्वागत किया जाता है। तो यहाँ पे जो ऑर्केस्ट्रा होता है परक्यूशन इंस्ट्रूमेंट्स का, इसको पांडी मेलम बोलते हैं। बहुत सारे ट्रम्पल्स, बहुत सारे सिंबल्स रिदम में बज रहे होते हैं और ये सब एक्टिविटीज होती हैं श्री पूर्णथ्रेसिया टेम्पल में। ये एक हिंदू टेम्पल है त्रिपुनिथुरा कोची में।
कोची मैं आपको बता दूं, फॉर्मर किंगडम ऑफ कोचीन की भी कैपिटल रही है, अभी के लिए केरला की भी ये कैपिटल है। और ये टेम्पल आप कह सकते हो केरला का one of the most of biggest temple है। ठीक है भाई, जिस पेपर वन इंडियन हेरिटेज और कल्चर में चीज काम आएगी। और इंडिया ने G20 troika को ज्वाइन कर लिया है इंडोनेशिया और इटली के साथ। देखिए जो G20 troika नाम का शब्द है ना, ये कोई नया शब्द नहीं है, तो इसमें बहुत ज्यादा कंफ्यूज मत होइएगा। G20 का करंट लीडर, इससे पहले G20 का जो लीडर था और आगे आने वाले समय में जो G20 का लीडर होगा, इन तीन लोगों की ग्रुपिंग को G20 troika बोला जाता है। इस साल G20 की लीडरशिप थी इटली के पास, अगले साल मतलब अब 2022 में आ जाएगी किसके पास, आपकी इंडोनेशिया के पास, और उसके नेक्स्ट ईयर रहेगी इंडिया के पास। इंडिया G20 presidency को ले लेगा अगले साल, 1 दिसंबर 2022 को इंडिया प्रेसिडेंट बन जाएगा G20 का। 1 दिसंबर 2021 को कौन बन गया, इंडोनेशिया बन गया। इससे पहले कौन था, इटली बन गया, इटली था। तो ये तीन मिला दो तो क्या बन गया, G20 troika बन गया। समझ गए? तो इसीलिए इंडिया G20 troika का मेंबर बन गया। बस यही न्यूज है। G20 troika कोई नया ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, इस बात को याद रखना। समझ गए? G20 कैसे ऑपरेट करता है? तो भाई हर साल इसकी प्रेसिडेंसी एक अलग मेंबर के पास जाती है। 19 कंट्रीज को यहां पे 5 ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है। हर ग्रुप में 4 से ज्यादा मेंबर नहीं हो सकते। इंडिया ग्रुप 2 में है, जिसमें India, Russia, South Africa, Turkey है, और हर ग्रुप का एक एक मेंबर हर साल पे यहां पे प्रेसिडेंट बनता हुआ नजर आता है। G20 के कोई परमानेंट सेक्रेटेरिएट हेडक्वार्टर्स नहीं है। ठीक है, तो ये था पूरा का पूरा news. Thank you for watching friends. I hope आपको कुछ ना कुछ यूजफुल यहाँ पे जानने को मिला हो। आप अपनी व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन अगर आपके पास हो तो आप वो भी दे सकते हो, मैं उसको पिन कर दूंगा ताकि बाकी लोग पढ़ पाए। Have a great day friends, good bye. पढ़ते रहिए, ध्यान रखिए अपना।